Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। In today's VIDEO LECTURE we will study in detail about the anxiety disorder. Anxiety disorder कि जिसको हम हिंदी में कहते हैं चिंता संबंधी विकार। मतलब कि जब आप कोई टेंशन लेते हैं, चिंता करते हैं, उसके कारण जो बीमारी आती है उसको हम कहते हैं ANXIETY DISORDERS. तो उसके जो रीजंस है कि कोजेस के बारे में हम स्टडी करेंगे डिटेल में, उसके क्या साइन एंड सिम्टम्स होते हैं, उसके अलावा उसकी जो TREATMENT के लिए हम ANTI ANXIETY DRUGS जो देते हैं पेशेंट को, उसके बारे में हम डिटेल में स्टडी करेंगे, एज वेल एज जो उसके हम कारण कहे, लक्षण कहे और किस तरह से हम उसका इलाज कर सकते हैं, वो सब हम ये VIDEO LECTURE के अंदर डिटेल में स्टडी करेंगे। The expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for being in 1 lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series, VIDEO LECTURE on app PHARMAROCKS. तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो गूगल प्ले स्टोर पर से आपको डाउनलोड करिए, और अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो लिंक्स हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, तो ज़रूर से चेक करिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स। तो सबसे पहले समझिए डेफिनेशन ऑफ ए एंजाइटी। तो एंजाइटी मतलब कि हिंदी में उसको हम कहते हैं चिंता, या फिर, अ, चिंता होना, चिंता करना, वो सब जो है वो इंक्लूड होता है एंजाइटी के अंदर। तो anxiety is a normal and often healthy emotion about the worry, feelings of worry, anxiety और फियर, कि जो हमारे बॉडी के अंदर एक नेचुरली एक इमोशंस है, कि जैसे हमारे बॉडी के अलग-अलग इमोशंस है, कि हैप्पीनेस जैसे कि हमारा इमोशंस है, फियर एक हमारा इमोशंस है, एज वेल एज जो हम कहें कि सैडनेस भी एक इमोशंस है, उसी तरह से जो चिंता करना कि जिसको इंग्लिश में हम कहते हैं एंजाइटी, तो वो भी एक नॉर्मल सिम्टम है और वो भी एक हेल्दीनेस, अ, डिफ-, अ, आपका डिफाइन करता है कि जब कोई पर्सन कम्प्लीटली हेल्दी होता है तो उसके अंदर सभी तरह के अलग-अलग इमोशंस होते हैं, कि emotions about the worry, emotions about the feelings and also about the fear, anxiety and worry. तो जब तक ये नॉर्मल अमाउंट में हो तब तक सही है, बट जब कोई पर्सन एक्सेसिव अमाउंट के अंदर चिंता करता है कि आपकी जो एनजाइटी है वो इंक्रीज हो रही है, मतलब कि आप बहुत ज़्यादा टेंशन ले रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेस ले रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा आप कोई ना कोई तरह से वरीड है, तो उसके कारण जो डिसीज एंड डिसऑर्डर्स होते हैं उसको कहा जाता है ANXIETY DISORDERS. तो अ फीलिंग ऑफ वरी और fear especially about the future, past और प्रेजेंट। तो हम जो कई बार चिंता करते हैं तो हमारी चिंता एक हमारे एक तो हमारे फ्यूचर के बारे में होती है, एज वेल एज जो पास्ट में के अंदर कोई घटनाएँ हुई है उसके कारण भी चिंता होती है, और जो प्रेजेंट के अंदर जो कोई कॉम्प्लिकेशन है, प्रॉब्लम्स है, उसके बारे में हम चिंता करते हैं। तो it will become the reason for mental health disorders like depression and ANXIETY DISORDERS. कि जब आपकी ये चिंता एक्सेसिव हो जाती है तो वो आगे जाके रीज़न बनती है for the mental health disorders, कि जो हम मानसिक बीमारियाँ जो कहते हैं, तो मानसिक बीमारी के जो आप रीज़न बनता है आपकी चिंता, और वो है एक तो डिप्रेशन और साथ में ANXIETY DISORDERS. तो ये है एंजाइटी और उसके रिलेटेड सिंपल इंट्रोडक्शन। तो a mental health disorder characterized by the feeling of worry, anxiety or fear that are strong enough to interfere with one's daily activity. तो ANXIETY DISORDERS मतलब कि चिंता संबंधी विकार एक ऐसा विकार है, एक ऐसी बीमारी है कि जिसके अंदर आपकी जो वरी मतलब कि आपका जो टेंशन है और आपके जो स्ट्रेस है वो काफ़ी इंक्रीज होता है, और जिसके कारण आपकी जो रूटीन एक्टिविटीज़ होती है कि जो डेली एक्टिविटीज़ होती है वो उसके कारण इफेक्ट होती है उसके ऊपर। Anxiety is a normal emotion but excessive anxiety cause the disorders. कि अभी भी जैसे मैंने आपको प्रीवियस स्लाइड में समझाया कि एंजाइटी एक हमारा नॉर्मल इमोशन है, but excessive anxiety cause the disorder. कि हमारे अंदर इमोशंस होने चाहिए सभी तरह के, और वो जरूरी जो ज़रूरी भी है, कि जिसके कारण जो प्रॉपर आपका जो सोशल बिहेवियर जो है वो बना रहता है कि आपको कुछ ऐसे प्रसंग होते हैं उस वक्त जो सैडनेस के इमोशंस होना ज़रूरी है, हैप्पीनेस के इमोशंस होना ज़रूरी है, किसी बात पे थोड़ी बहुत चिंता होना भी ज़रूरत है। तो ये सभी इमोशंस आपके बॉडी के अंदर होने चाहिए और वो एक हेल्दीनेस के साइन भी बनते हैं। बट जब ये एंजाइटी जो चिंता है वो काफ़ी एक्सेसिव हो जाए, कि ये जब एक्सेसिव अमाउंट में हो जाती है तो वो बनता है फिर डिसऑर्डर, वो बन जाता है फिर disorder. It is our brain's way of reacting to stress and altering your पोटेंशियल डेंजर अहेड, और जिसके कारण आगे जाके अलग-अलग कॉम्प्लिकेशंस आपके बॉडी के अंदर होते हैं और जिसको हम कहते हैं ANXIETY DISORDERS। तो ये है सिंपल कि एंजाइटी तो एक प्रकार का नॉर्मल इमोशन भी सन ही है, बट जब ये एक्सेसिव होता है तो वो करता है डिसऑर्डर और उसको हम कहते हैं ANXIETY DISORDERS। तो ANXIETY DISORDERS कौन से अलग-अलग टाइप्स के होते हैं? तो मेनली जो हम फोबिया कहते हैं कि जो भी अलग-अलग फोबिया डेवलप होती है। फोबिया मतलब कि डर, फोबिया मतलब कि डर, या फिर हम कह सकते हैं फियर। किसी, किसी भी बात का आपको डर होना, फोबिया होना, तो वो भी एक टाइप का एंजाइटी ही है। तो एंजाइटी डिसऑर्डर के जो टाइप्स हम देखें तो सबसे पहला type that is agoraphobia, second that is anxiety disorders due to a medical condition, कि एक ऐसा टाइप की जो मेडिकल कंडीशन के कारण भी कई बार डर लगता है। मतलब कि मेडिकल कंडीशन ऐसे कि आपको समझो कि डायबिटीज़ है, तो डायबिटीज़ के कारण आप जो है वो टेंशन लेगी एक्सेसिव कि वो डायबिटीज़ के कारण आगे जाके क्या कॉम्प्लिकेशंस होंगे, आपकी लाइफ ऊपर इफेक्ट होगी, तो वो एक मेडिकल कंडीशन के कारण हुई चिंता है। एज वेल एज समझो कि अचानक से आपको कोई ऐसी डिसीज़ होती है कि जिसके कारण भी आप काफ़ी टेंशन लेते हैं कि लाइक हार्ट रिलेटेड कोई डिसीज़ हुई है, तो हार्ट रिलेटेड डिसीज़ के अंदर भी आप फिर काफ़ी टेंशन लेते हैं। तो ये इस टाइप का ANXIETY डिसऑर्डर हुआ कि जो कोई मेडिकल कंडीशन के कारण है। फिर जनरलाइज ANXIETY डिसऑर्डर कि जो नॉर्मल ही किसी भी तरह के पास्ट, फ्यूचर या फिर प्रेजेंट के बारे में आप टेंशन लेके जो है वो आप ANXIETY डिसऑर्डर के पेशेंट बनते हैं। फिर पैनिक डिसऑर्डर के अचानक से किसी भी बात पे काफ़ी पैनिक हो जाना, कि एक्सेसिव एक्साइटमेंट हो जाना, पैनिक हो जाना, तो उसके कारण भी ANXIETY डिसऑर्डर होता है। फिर सेपरेशन ANXIETY डिसऑर्डर, वो एक उसका टाइप है। सेपरेशन एंजाइटी मतलब कि आपको ऐसा लगे कि आप सोसाइटी से अलग हो जाओगे, कोई आपके फैमिली रिलेशनशिप रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो उससे सेपरेशन, लव रिलेशनशिप का सेपरेशन, तो उसके कारण भी जो है वो एंजाइटी होती है, चिंता होती है और वो आगे जाके ANXIETY डिसऑर्डर बनता है। फिर नंबर छः देखें तो सोशल एंजाइटी, जिसका मतलब है कि सोशल फोबिया, कि यहाँ पे देखिए कि ये जो पर्सन है वो हम कह सकते हैं कि सोशल फोबिया उसके अंदर है।
सोशल फोबिया मतलब कि जब आप किसी सोसाइटी के अंदर होते हैं, काफ़ी लोगों की भीड़ में होते हैं, तो उस वक्त आपको डर का महसूस होता है, डर लगता है, तो वो एक सोशल फोबिया। तो जब एंजाइटी आप एक्सेसिव अमाउंट में चिंता करते हैं तो उसके कारण ये सभी अलग-अलग ANXIETY DISORDERS जो है वो आपको हो सकते हैं। तो ये है उसके टाइप्स कि अलग-अलग ऐसे टाइप के ANXIETY DISORDERS आपको हो सकते हैं कि जब आप एक्सेसिव अमाउंट के अंदर चिंता करते हैं। नॉर्मल चिंता होना ज़रूरी है, बट वही चिंता काफ़ी एक्सेसिव बन जाती है, काफ़ी दिनों तक बन जाती है, काफ़ी महीनों तक हो जाती है, तो वो एक डिसऑर्डर या फिर बीमारी बन जाती है और वो बीमारी को ठीक करना ज़रूरी बनता है because उसके बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, वो हम आगे सीखेंगे। तो अब जान लीजिए उसके रीजंस कि what are the reasons for anxiety disorder. तो एक तो वर्क स्ट्रेस और जॉब चेंज। अगर अचानक से आपकी जॉब चेंज हो जाती है, जॉब स्किप हो जाती है, या फिर आपका जो भी कोई सोर्स ऑफ इनकम है वो अचानक से बंद हो जाए, तो उसके कारण जो है वो स्ट्रेस होता है एज वेल एज चिंता होती है। साथ में वर्क स्ट्रेस कि आप जिस जगह पे काम करते हैं वहाँ पे समझो कि आपका वर्कलोड जो है वो काफ़ी ज़्यादा है, कि आपका हम कहें कि वर्कलोड कि काम का जो लोड है वो आपके ऊपर काफ़ी ज़्यादा है, तो उसके कारण भी आप टेंस रहते हैं और वो एंजाइटी के कारण आगे जाके आपको ANXIETY डिसऑर्डर हो सकता है। फिर चेंजिंग लिविंग अरेंजमेंट्स कि आपकी लाइफस्टाइल जो है वो चेंज हो जाए, लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन, ये रीज़न हम कह सकते हैं कि पहला तो इंक्रीज इन वर्कलोड या फिर job change, work related stress, changing living arrangement कि आपकी जो लाइफस्टाइल है वो अचानक से चेंज हो जाना, कि समझे कि आप जो है पहले रिच क्लास में थे और अचानक से कोई क्राइसिस के कारण, कोई प्रॉब्लम्स के कारण जो है वो आपकी फाइनेंशियल कंडीशन काफ़ी वीक हो जाती है, तो उसके कारण आपकी लिविंग अरेंजमेंट के ऊपर डायरेक्टली असर पड़ता है। और वो सी कंडीशन में जब आप कोई चिंता करते हैं, टेंशन लेते हैं, तो उसके कारण भी ANXIETY डिसऑर्डर होता है। फिर प्रेगनेंसी एंड गिविंग बर्थ, कि प्रेगनेंसी के दौरान समझो कि आप टेंशन लेते हैं, फिर गिविंग द बर्थ कि समझो कि जो बच्चे को जो जन्म देना होता है उसके बारे में समझो कि आपको टेंशन है, उस रिलेटेड आपको डर लगता है कि प्रेगनेंसी के दौरान कोई कॉम्प्लिकेशन होंगे या नहीं, कोई डर रहता है, पेन रिलेटेड डर रहता है, जो वो जो माहौल क्रिएट होता है लेबर पेन रिलेटेड उसके बारे में आपको डर लगता है, तो वो भी एक एंजाइटी ही है और उसके कारण भी ANXIETY डिसऑर्डर हो सकता है। फिर family and relationships related problem, कि फैमिली प्रॉब्लम्स हो, रिलेशनशिप रिलेटेड प्रॉब्लम हो, तो वो भी रीज़न है। फिर मेजर इमोशनल शॉक, अचानक से से कोई भी आपको इमोशनल शॉक लगेगा, like family related, relationship related कोई भी इमोशनल शॉक आपको लगा है तो वो इमोशनल शॉक भी एंजाइटी का कारण बनता है। स्ट्रेसफुल एंड ट्रॉमेटिक इवेंट, कि अचानक से आपके लाइफ में कोई ऐसा इवेंट आता है, कोई ऐसी घटना बनती है कि जिसके कारण अचानक से आपको जो ट्रॉमा लगता है, स्ट्रेस लगता है। फिर तो ये नंबर पाँच इमोशनल, नंबर छः स्ट्रेस, नंबर सेवन रीज़न देखें that is verbal, sexual, physical और इमोशनल एब्यूज और ट्रॉमा, कि किसी भी तरह से वर्बली किसी के साथ आपको इस तरह से प्रॉब्लम हुआ है, सेक्सुअली आपका प्रॉब्लम है, फिजिकली कोई प्रॉब्लम हुआ है, इमोशनल एब्यूज़ है या फिर कोई ट्रॉमा शॉक लगा है, तो ऐसे कोई आप न्यूज़ सुनते हैं तो उसके कारण ट्रॉमा हुआ है, या फिर आपको कोई सेक्सुअल प्रॉब्लम से और उसके टेंशन के कारण भी आप आगे जाके ANXIETY DISORDER के पेशेंट बन सकते हैं। फिजिकल ऐसे कोई प्रॉब्लम से, फिजिकल डिसेबिलिटीज़ है कोई, उसके कारण वो आप टेंशन लेते हैं, मतलब कि आपके स्किन कलर रिलेटेड आपको कोई एनजाइटी है, एज वेल एज आपको कोई फिजिकल डिसेबिलिटी है उसके बारे में, एज वेल एज जो वर्बली हम कहें तो वर्बली के समझे कि आपको बोलने में कोई हिचकिचाहट होती है, स्पीच में आपको कोई प्रॉब्लम है तो उसके कारण भी कई बार डर रहता है, चिंता होती है और वो एक ANXIETY DISORDERS के रीज़न बनते हैं। फिर डेथ और लॉस ऑफ लव वन, कि अचानक से आपके जो रिलेटिव्स में से या फिर आपके फैमिली में से किसी की अचानक से डेथ हो जाती है और आपके जो लव्ड वन जो है उनको जब वो आपसे दूर हो जाते हैं तो उसके कारण भी जो टेंशन होती है, फियर होता है और वो ANXIETY DISORDERS के रीज़न बनते हैं। उसके अलावा यहाँ पे देखें तो जो हमारे ब्रेन के ऊपर जो इफेक्ट होती है कि stress and negativity in early years of life, कि आपके लाइफ के अंदर जब स्ट्रेस है और नेगेटिविटी है तो उसके कारण जो ब्रेन है उसके जो एक्टिविटीज़ के ऊपर असर, असर पड़ता है और उसके कारण आप जो है वो ANXIETY DISORDERS आपको हो सकता है। फिर फैमिली हिस्ट्री रहे, एक्सट्रीमली साई एनवायरनमेंट हो, जेनेटिकली प्रॉब्लम हो तो भी ये सब कोजेज है फॉर द ANXIETY DISORDERS. उसके जाने हम सिम्टम्स, तो सिम्टम्स हम देखिए तो जो ANXIETY DISORDERS के जो पेशेंट होते हैं उनको ब्रीथिंग में डिफ़िकल्टी होती है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ होता है, चिल्स मतलब कि ठंड लगती है और हीट सेंसेशन।
दो हो सकता है कि चाहे ठंड लगे या फिर ज़्यादा गर्मी लगे। फिर नोजिया कि जो जी मचलता है वो कंडीशन, डिजीनेस रहता है, हार्ट पाल्पिटेशंस होते हैं और ट्रैम्बलिंग या फिर ट्रेमर होना कि जैसे हाथ हाथ और पाँव में जो कंपारी आती है वो हम की जो कंपन होते हैं हमारे हाथ हमारे पाँव, तो वो भी एक सिम्टम है ANXIETY DISORDER का कि वो एक सिम्टम है कि आपको जब कोई टेंशन होता है तो हाथ पैर में कंपन होना, हार्ट बीट्स इंक्रीज हो जाना, डिजीनेस से फिर सेड सेडेटिव जो जो हम कहते हैं वो हो जाना, नोजिया होना, वॉमिटिंग भी कई बार होती है, काफ़ी ठंड लगती है। उसके अलावा दूसरे जो हम सिम्टम्स देखें तो हार्ड टू ब्रेथ कि डिफ़िकल्टी हो जाती है ब्रीथिंग के अंदर, as well as sleep, stay still and concentrate on work, कि आपके जो वर्क के कॉन्सेंट्रेशन ऊपर इफेक्ट होती है कि हार्ड टू ब्रेथ मतलब कि डिफ़िकल्टी इन ब्रीथिंग, स्लीपिंग में भी आपको डिफ़िकल्टी होती है जिसको हम कहते हैं इंसोमनिया की लॉस ऑफ स्लीप, कि रात को आप अच्छे से सो नहीं पाते, एंड आपके वर्क के ऊपर जो भी आपको कंसंट्रेशन करना है वो अच्छे से नहीं हो पाता। फिर फीलिंग ऑफ नर्वस, आप जल्दी से नर्वस हो जाते हैं, रेस्टलेस और टेंस। उसके बाद पैनिक होना, फियर, डिजीनेस, फीलिंग वीक और टायर्ड, स्वेटिंग मतलब कि काफ़ी पसीना होता है आपको, as well as increase in heart rate and difficulty in controlling the worry. तो यहाँ पे आप देखिए कि ब्लशिंग होता है, feeling of the mind going blank, कि आपका माइंड कंप्लीटली ब्लैंक होगा ऐसा लगता है। मसल टेंशन जिसके कारण आपके आपको कंपन होता है, स्वेटिंग पसीना होता है, ट्रैम्बलिंग होता है, upset stomach, quicken heart beat मतलब कि हार्ट रेट आपके इंक्रीज हो जाते हैं, लाइट हेडेडनेस होता है, shortness of breath, dizziness, nausea and difficulty in sleeping, कि रात को सोने में भी आपको काफ़ी प्रॉब्लम होता है। तो ये है सिम्टम्स। कॉम्प्लिकेशंस जाने तो ANXIETY DISORDERS के कारण कौन से कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं, तो उसमें सबसे टॉप पे है, प्रायोरिटी पे है डिप्रेशन। कि ANXIETY DISORDER आपको रहता है तो आगे जाके आपको डिप्रेशन का प्रॉब्लम हो सकता है और पेशेंट डिप्रेशन में जा सकता है। ट्रबल इन स्लीपिंग कि जिसको हम कहते हैं इंसोम्निया, कि ये बीमारी हो सकती है इंसोम्निया की, मतलब कि रात को लेट तक नींद ना आना, कि आप टेंशन के कारण रात को लेट तक सो नहीं पाते, कि जिसको हम कहते हैं इंसोम्निया। फिर डाइजेस्टिव और बाउल प्रॉब्लम, कि आपके जो जीआई ट्रैक है उसके रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। हेडेक और क्रोनिक पेन कि जो साइकोलॉजिकली जो प्रॉब्लम्स है उसके कारण हेडेक भी होता है, क्रॉनिक पेन भी होता है, सोशल आइसोलेशन हो जाता है पर्सन का कि सोशली वो लोगों से दूर रहने का पसंद करते हैं। प्रॉब्लम फंक्शनिंग एट स्कूल और वर्क, कि आप समझो कि स्टूडेंट लाइफ में तो स्कूल कॉलेज में आप जो है वो अच्छे से टाइम स्पेंड नहीं कर पाते, आपके वर्क प्लेस पे भी आप अच्छे से जो है अपना जो भी रूटीन फंक्शन है वो नहीं कर पाते, और पुअर क्वालिटी ऑफ लाइफ और ये सभी के कारण सुसाइड अटेम्प्ट, ये भी एक कॉम्प्लिकेशन है। तो ऐसे कोई कॉम्प्लिकेशंस ना हो उसके लिए ज़रूर से उसकी अच्छे से TREATMENT करवानी चाहिए। दूसरे हम देखें तो चिंता के कारण ओवरवेट हो सकता है, ओबेसिटी आ सकती है, मसल वीक हो सकते हैं, मसल पेन हो सकता है, risk of high blood pressure कि जितनी एंजाइटी रहती है उसके कारण ब्लड प्रेशर इंक्रीज रहता है, हार्ट रिलेटेड डिसीज हो सकती है आपको। फिर साइकोलॉजिकल ब्रेन देखें तो ब्रेन का परफॉर्मेंस लो हो जाता है, slow reaction time, risk of depression, risk of anxiety disorder, poor immune system हो जाती है आपकी, as well as risk of diabetes की जिसको हम कहते हैं स्ट्रेस, चिंता या फिर एंजाइटी के कारण हुआ डायबिटीज़। तो ये सब कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं और उसमें सबसे बड़ा कोई कॉम्प्लिकेशन देखें तो एक तो डिप्रेशन और डिप्रेशन के कारण जो होने वाले सुसाइड्स, कि बहुत सारे हम ऐसे केसेस देखते हैं कि डिप्रेशन के कारण, एंजाइटी के कारण, चिंता के कारण लोग सुसाइड कर लेते हैं। तो एक तो क्वालिटी ऑफ लाइफ आपकी अल्टर होती है और आगे जाके समझो कि वो पेशेंट सुसाइड कर दे, तो ये सब कॉम्प्लिकेशंस ना हो उसलिए अच्छे से उसकी TREATMENT करनी चाहिए। तो ANXIETY DISORDERS के जो हम TREATMENT देखें तो TREATMENT के अंदर पेशेंट काउंसलिंग जो दी जाती है, तो patient counselling to provide psychotherapy कि जो साइकोथेरेपी आपको देनी है पेशेंट को, तो उसके लिए जो साइकियाट्रिस्ट होते हैं वो अच्छे से पेशेंट का काउंसलिंग करते हैं कि उनसे अच्छे से बातचीत करते हैं और उनको बातचीत करके एक प्रॉपर उनको थेरेपी देने का स्टार्ट करते हैं। देन TREATMENT ऑफ मेंटल और behaviour disorders through talk therapy, कि साइकोथेरेपी या फिर जो टॉक थेरेपी हम कहें कि जो बातचीत करके जो सबसे पहले समझो कि प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आता है, तो पेशेंट को मेडिकेशंस देने की ज़रूरत नहीं है कि सबसे पहले तो बातचीत करना कि जो चिंता है उसका रीज़न फाइंड आउट करना और वो रीज़न समझो कि हम सॉर्ट आउट कर देते हैं तो पेशेंट की चिंता खत्म हो जाएगी। और जो टॉक थेरेपी है कि बातचीत करके ही जो मसले का जो हल हम लाते हैं, same like that anxiety disorder में भी जब स्टार्टिंग में ही एंजाइटी हो, चिंता हो, तो तुरंत ही टॉक थेरेपी सबसे बेस्ट रहती है।
उसके बाद मेडिकेशंस और ज़रूरी होता है मेडिटेशन। तो मेडिकेशंस तो है ही कि जो ANTI ANXIETY DRUGS की जो फेमस हम कुछ देखें तो सिटालोप्राम है, अल्प्राजोलाम है, तो वो सब तो प्रिस्क्राइब किए ही जाते हैं, बट ज़रूरी रहता है मेडिटेशन। कि आप देखते हैं कि यहाँ पे जो डायग्राम्स के अकॉर्डिंग टू कि आप जितना अच्छा मेडिटेशन करते हैं, तो पहले तो हम मेडिटेशन से ट्राई करेंगे कि अच्छे से आप मेडिटेशन करते हैं, रिलैक्स रहते हैं, स्ट्रेस फ्री हो जाते हैं, तो मेडिटेशन ही आपकी ANXIETY DISORDER को ट्रीट कर देगा। साथ में जो टॉक थेरापी जो होती है कि टॉक थेरापी की जो भी पेशेंट है उसके साथ अच्छे से बातचीत होती है, बातचीत करके ही उसका TREATMENT हो जाता है। फिर जो हम कॉग्निटिव बिहेवियर थेरापी कहते हैं कि जिसके अंदर एक टाइप के talk therapy focus on modifying negative thought, behaviours and emotional response associated with psychological stress, कि जो भी स्ट्रेस के जो रीजन्स है, नेगेटिव थॉट्स क्यों आ रहे हैं पेशेंट को, बिहेवियर क्यों नेगेटिव हो गया है, इमोशनल रिस्पॉन्स ऐसे क्यों है, तो वो रीज़न फाइंड आउट करके, बातचीत करके, टॉक करके वो और जो थॉट्स है नेगेटिव थॉट्स को पॉजिटिव थॉट्स के अंदर बदलना, नेगेटिव बिहेवियर को पॉजिटिव बिहेवियर के अंदर, एक्सेसिव स्ट्रेस को नॉर्मल स्ट्रेस या फिर नॉर्मल कर देना कि जिससे स्ट्रेस जो है वो कम हो जाए पेशेंट का। तो ये सब TREATMENT के ऑप्शंस रहते हैं। जानेंगे हम ये लेक्चर में डिटेल में अब आगे ANTI ANXIETY DRUGS कि they are the class of medications which are use in a treatment of various ANXIETY DISORDERS. They give the relief from anxiety and they are prescription drugs. तो ये चीज़ ज़रूरी कि ये जितने भी आप मेडिकेशंस देखेंगे तो रहेंगे आर एक्स ओनली, कि प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स रहेंगी ये सभी, कि चाहे वो अल्प्राजोलाम हो या फिर सीटालोप्राम की जो वाइडली दिए जाते हैं ANXIETY DISORDERS के पेशेंट को। And psychiatrist prescribe the medicines based on the condition of patient and after proper diagnosis. कि पहले तो जो हमने बात की कि टॉक थेरापी है, मेडिटेशन है, उससे पेशेंट ठीक हो जाता हो तो मेडिकेशंस हम ट्राई ना करें, बट uh, समझो कि उससे ठीक नहीं हो रहा तो आगे जाके उसकी कंडीशन को देखकर प्रॉपर मेडिकेशंस को प्रिस्क्राइब किए जाते हैं, वो हम कहते हैं ANTI ANXIETY DRUGS. तो ANTI ANXIETY DRUGS के जो एग्जाम्पल हम देखें तो बेंजोडाइजेपिन्स जैसे कि डाइजेपाम है, क्लोरडाइजेपोक्साइड है, फिर ऑक्साजेपाम, लोराजेपाम, अल्प्राजोलाम, फिर फ्लूराजेपाम। तो ये सभी जो मेडिकेशन है कि जिसको हम कहते हैं बेंजोडाइजेपिन क्लास के ड्रग्स, जिनको क्या कहते हैं हम, बेंजोडाइजेपिन्स। तो बेंजोडाइजेपिन्स भी पेशेंट्स को दिए जाते हैं। फिर एजापायरॉन्स जो हम देखें कि जिसके अंदर बुस्पिरॉन है, गैपिरॉन है, इस्पा इप्सापिरॉन है, वो दिए जाते हैं। सेडाटिव एंटीहिस्टामाइंस माइनिक ड्रग्स जैसे कि हाइड्रोक्सीजिन भी दिए जाते हैं, as well as beta blockers में प्रोप्रानोलॉल। फिर एंटी डिप्रेसेंट्स में से selective serotonin reuptake inhibitor and tricyclic anti depressants. तो anti depressants are the drug of choice, कि TREATMENT ऑफ चॉइस हम कहें या फिर जो ड्रग ऑफ चॉइस हम कहें in the treatment of ANXIETY DISORDERS, they are anti depressants. तो ये आप अच्छे से याद रखिए। And particularly the newer agents which have a safer adverse effect profile and higher ease of use than the older tricyclic antidepressant such as selective serotonin reuptake inhibitor and TCA. तो जो न्यूअर मेडिसिन्स अवेलेबल होती है कि जो ओल्डर के कंपैरिजन में उसके साइड इफेक्ट या एडवर्स इफेक्ट भी कम है, तो उसी के कारण ये जो एंटी डिप्रेसेंट्स है वो ड्रग ऑफ चॉइस बनते हैं for the treatment of ANXIETY DISORDERS. तो एंटी डिप्रेसेंट्स के जो हम एग्जाम्पल देखें तो मोनोएमाइन ऑक्सीडेज इनहिबिटर की जो एग्जाम्पल है सिलेजिलिन। उसके बाद सेकंड हम देखें तो ट्राइसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट जैसे कि इमिप्रामाइन है, एमिट्रिप्टिलाइन है। तो ये एक मोनोअमाइन ऑक्सीडेज इनहिबिटर आपको याद रखने हैं। फिर ट्राइसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट्स याद रखने हैं, सिलेक्टिव सेरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर कि उसमें दो फेमस है fluoxetine and sertraline. Other और टिपिकल एंटी डिप्रेसेंट जैसे कि मैप्रोटिलाइन एंड ट्राजोडोन और मूड स्टेबलाइजिंग ड्रग जैसे कि लिथियम। तो ये पांच है कि जो एंटी डिप्रेसेंट उसमें भी जो जो ज़्यादा फेमस हम कहे तो सिलेक्टिव सेरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर जैसे कि सिटालोप्राम है, डेपोक्सेटिन है, escitalopram, fluoxetine, fluvoxamine, paroxetine, sertraline and vortioxetine. तो ये मेडिकेशंस आप हम कहें कि वेरी वेरी मोस्ट आईएमपी आपके एग्जाम के लिए, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के लिए, एज वेल एज जो TREATMENT ऑफ चॉइस बनती है उसमें जो मेडिकेशंस की जो सीटालोप्राम पेशेंट को दिए जाती है, फिर फ्लुएक्सेटिन आप यहाँ पे देख सकते हैं, एसिटालोप्राम है। तो ये सभी मेडिकेशंस की जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है and most useful for the TREATMENT of ANXIETY DISORDERS। फिर सिलेक्टिव सेरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर के अंदर एमिट्रिप्टिलाइन है, नॉरट्रिप्टिलाइन, प्रोट्रिप्टिलाइन। तो ये तीन ट्रिप्टिलाइन्स आप देखिए पीछे तीनों के अंदर सेम है, ट्रिप्टिलाइन इज द कॉमन। तो ये ट्रिप्टिलाइन्स की जो आप देख सकते हैं कि amitriptyline hydrochloride R X only की जो 10 एम जी स्ट्रेंथ का टैबलेट है एज पर आई पी। फिर नॉरट्रिप्टिलाइन का 25 एम जी का टैबलेट आप देख सकते हैं। तो ये ट्रिप्टिलाइन्स, तो ये ट्रिप्टिलाइन्स की जो एक फेमस क्लास है ट्राइसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट्स, उसके अलावा हम जो देखें तो क्लोमिप्रामाइन की जो सब एमाइंस है। अब आप देखना जो पूरी लिस्ट चालू होगी वो एमाइन होगी, पीछे क्लोमिप्रामाइन है, इमिप्रामाइन है, डेसिप्रामाइन एंड ट्राइमिप्रामाइन। तो ये देखिए ये चारों एमाइंस है। तो ये एमाइंस की जो ट्राइसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट्स हैं वो आपको याद रखने हैं, और एमोक्सेपिन एंड डॉक्सेपिन, तो ये दो पेन वाले मेडिकेशंस। तो अच्छे से आपको ये याद रखने की ये जो तीन है सबसे पहले दैट इज ट्रिप्टिलाइन, फिर ये जो चार है दैट इज एमाइन वाले, और ये दो पेन वाली मेडिकेशंस। तो इस तरह से एग्जाम्स के लिए आप याद रखिए tricyclic antidepressants which are use in a TREATMENT of ANXIETY DISORDERS। अब कुछ जानते हैं facts regarding ANTI ANXIETY DRUGS की जो सिलेक्टिव सेरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर्स हमने देखे तो वो क्या करते हैं, assess the symptom of depress mood and anxiety, कि जो मूड एंड एंजाइटी रिलेटेड जो सिम्टम्स है उसको रिड्यूस कर देती है, तो जिसके कारण पेशेंट का जो इलाज हो जाता है अच्छे से। फिर एंजियोलाइटिक जो मेडिकेशन है कि वो क्या करती है, रिड्यूस करती है एंजाइटी एंड टेंशन की, जो टेंशन और एंजाइटी को रिड्यूस करती है और रिड्यूस करती है stress and anxiety and promote the sleep. Sleep जब डिस्टर्ब हो जाती है तो अच्छे से स्लीप को प्रमोट करती है, पेशेंट को अच्छे से नींद आती है कि जो पहले टेंशन के कारण सो नहीं पाते थे अब ये मेडिसिन के इफेक्ट्स के कारण अच्छे से सो पाते हैं, जिसके कारण उनका माइंड भी रिलैक्स रहता है और जितना माइंड रिलैक्स होगा उससे जो एंजाइटी है वो, अ, कम हो जाती है and relieves the anxiety and tension.
फिर जो तीसरे एंटी डिप्रेसेंट्स की जो बात है, taking the medication design to help and relieve the symptom of depression, कि अब एंजाइटी के कारण डिप्रेशन है या फिर डिप्रेशन के कारण एंजाइटी है, दोनों एक दूसरे के समझे कि वाइस वर्सा बन जाते हैं, तो उस वक्त एंटी डिप्रेसेंट्स भी काफ़ी इफेक्टिव साबित होती है और वो ड्रग ऑफ चॉइस भी है ANXIETY DISORDERS के अंदर। Some anti depressant also have uses such as treating chronic pain and certain ANXIETY DISORDERS. फिर जो sedatives cause the drowsiness, calmness and dull senses, some type में बिकम एडिक्टिव्स। कि सेडेटिव के कारण कई बार एडिक्शन हो जाता है, बट जब उनको माइनर डोज में दिए जाते हैं तो उसके कारण जो एंजाइटी के जो डिसऑर्डर्स वाले पेशेंट हैं उनके अंदर हम एक कामनेस, मतलब कि उनको जो दिमाग है उनका काफ़ी रिलैक्स रहे वैसे कंडीशन, जो उनके जो सेंसेस है वो हम नॉर्मल करवा सकते हैं कि जो एक्सेसिव स्ट्रेस के कारण जो उनके सेंसेस भी ऐसे हो जाते थे कि काफ़ी डर का माहौल उनके लिए अंदर होता था, काफ़ी टेंस रहते थे वो पेशेंट, तो वो अब ठीक हो जाएगा और ड्रॉसीनेस मतलब कि थोड़ी उनको नींद भी आएगी। फिर जो नर्व पेन मेडिकेशन जैसे कि block the pain cause by the damage nerve, कि जो डैमेज नर्व के कारण जो पेन होता है तो नर्व पेन मेडिकेशन और उसके कारण जब किसी को चिंता होता हो, टेंशन होते हो, तो वो मेडिकेशन से भी पेशेंट ठीक होते हैं। तो ये था हमारा special lecture regarding ANTI ANXIETY DRUGS as well as ANXIETY DISORDERS के बारे में। तो जो लेक्चर्स के पीडीएफ्स होते हैं वो अब आप एक्सेस कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऐप ऊपर, कि जो एंड्रॉयड ऐप है गूगल प्ले स्टोर पे और एप्पल आईफोन ऐप स्टोर पर भी उसको एक्सेस कर पाओगे। Thank you for watching this lecture. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, ये वाला व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर है। ज्वाइन कर सकते हैं हमारी ऐप कि जो अभी मैंने बताया कि STUDY MATERIAL, टेस्ट सीरीज़ वगैरह आप एक्सेस कर पाओगे ऐप ऊपर, कि जो STUDY MATERIAL है, टेस्ट सीरीज़, VIDEO LECTURE वगैरह एक्सेस कर पाओगे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है और कोई भी क्वेरी हो तो ये वाले कॉन्टैक्ट नंबर या फिर जो व्हाट्सएप नंबर था उस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो check the links in description box. Good luck and all the best.